बिहार के गौरव संतोष ओझा की कहानी एक सपने के साकार होने की कहानी है, जिनके कदम रणदीप हुड्डा की आगामी फिल्म सावरकर में लोकमान्य तिलक के रूप में देखने को मिलेंगे। वह संतोष ओझा हैं, जिन्होंने बिहार की मिट्टी से उठकर फिल्म जगत में अपनी एक विशेष पहचान बनाई है। संतोष ओझा का जन्म बिहार के एक छोटे से गांव में हुआ था। बचपन से ही उन्हें कहानियों और नाटकों में गहरी रुचि थी। गांव के मेले और नाट्य मंचन उनकी पहली पाठशाला थी, जहां उन्होंने अभिनय की कला को निखारना शुरू किया। संतोष ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा गांव में ही प्राप्त की। बढ़ते हुए उन्होंने अपने परिवार की आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए नौकरी की खोज शुरू की। उनकी कड़ी मेहनत और दृढ़ संकल्प ने उन्हें एक सम्मानित नौकरी दिलवाई, परंतु उनके हृदय में अभिनय की चिंगारी अभी भी जीवित थी। संतोष का सपना हमेशा से अभिनय करने का था। उन्होंने अपनी नौकरी के साथ साथ अभिनय की कला में भी महारत हासिल की। उन्होंने कई थिएटर ग्रुप्स में हिस्सा लिया और अपने अभिनय कौशल को निखारा। संतोष की प्रतिभा और जुनून ने उन्हें Bollywood के दरवाजे तक पहुंचाया। उनकी पहली फिल्म में उनका अभिनय देखकर हर कोई चकित रह गया। उनकी मेहनत और समर्पण ने उन्हें इस उद्योग में एक विशेष स्थान दिलाया। संतोष ओझा की सबसे बड़ी सफलता तब मिली जब उन्हें रणदीप हुड्डा की फिल्म सावरकर में लोकमान्य तिलक की भूमिका निभाने का मौका मिला। इस भूमिका के लिए उन्होंने गहन शोध किया और तिलक के चरित्र में खुद को ढालने के लिए कठिन परिश्रम किया। उनकी यह फिल्म 22 मार्च 2024 को भारत में नाटकीय रूप से रिलीज होने वाली है। इसके निर्देशन, सहलेखन और सह निर्माता रणदीप हुड्डा हैं, जो इस फिल्म में सावरकर की मुख्य भूमिका भी निभाते हुए नजर आएंगे।